बच्चों को ज्ञान वृद्धि और प्राण शक्ति, दो शक्तियों की ज़रूरत है। प्राण शक्ति और ज्ञान शक्ति। ज्ञान शक्ति नहीं है तो ज़ोर से ताली ठोकेंगे तो कमज़ोर बुद्धि हो जाएँगे। हैं? ज्ञान शक्ति वृद्धि नहीं होगी तो खड़े खड़े पानी पिएँगे, खड़े खड़े खाना खाएँगे और बुद्धिनाश होता है। प्राण शक्ति बढ़ाना हो तो अच्छा पोषण होना। अच्छे पोषण के लिए होली तक तीन खजूर बच्चे भिगा देवें, रात को सुबह मसल के दूध के साथ लें, पोषक तत्व है खजूर में। और व्यायाम करें, साढ़े चार बजे से पाँच बजे के बीच प्राणायाम करें, प्राण शक्ति खूब बढ़ेगी। संयम शक्ति, बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड से संयम नाश होता है, याद शक्ति प्राण शक्ति कमज़ोर होती है। लड़की लड़कियों को सहेली बनाए, लड़के लड़कों को दोस्त बनाए तो बुद्धि शक्ति प्राण शक्ति मज़बूत होती है। जो लड़के लड़कियों से, लड़कियाँ लड़कों से फ्रेंडशिप करते हैं, उनकी बुद्धि शक्ति प्राण शक्ति दब्बू बन जाती है। बुद्धि में तटस्थता हो, पक्षपात न हो तो बुद्धि बढ़ती है। समत्व हो तो बुद्धि बढ़ती है। सत्संग का विवेक हो तो बुद्धि बढ़ती है। और प्राण शक्ति बढ़ाने के लिए अच्छा पोषण, अच्छा व्यायाम और संयम, इससे प्राण शक्ति बढ़ती है। बस प्राण शक्ति बुद्धि शक्ति दो बढ़ गई तो सारी दुनिया को आश्चर्य में डाल सकता है। तीन पढ़े हुए दुनिया आश्चर्य करती, हम खाली तीन पढ़े हैं, दुनिया आश्चर्य करती। प्रधानमंत्री भी आते, मुख्यमंत्री भी आते। मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री क्या, देवता और यक्षों के आगे तो प्रधानमंत्री पद कुछ भी नहीं है। अष्ट सिद्धि नौ निधियों के आगे प्रधानमंत्री पद तो कुछ भी नहीं है। पूरे धरती के प्रधानमंत्री अष्ट सिद्धियों के आगे कुछ भी नहीं है। तो प्राण शक्ति बुद्धि शक्ति ये बढ़ाने के तीन तीन उपाय हैं। स्वामी योगानंद जी विदेश में गए, फौजियों को बोला कि तुम्हारी ये पुल और एटम बम, ये हथियार कुछ भी नहीं है। प्राण शक्ति और बुद्धि शक्ति बढ़ जाती है तो संकल्प से कुछ का कुछ हो सकता है। तुमने जो भी नया पुल बनाया फौजियों का, मैं उसको हाथ भी नहीं लगाऊंगा, मेरी प्राण शक्ति और बुद्धि शक्ति से वो पुल में तोड़ के दिखाता हूं। हैं, हाथ नहीं लगाओगे पुल तोड़ दोगे क्यों? हाँ। तो नया नया पुल बना, उधर ले गए, बोले देखो ये पुल मैंने देख लिया, अब मेरे को दो फलांग दूर ले चलो तुम, वहां से पुल दिखता है, अब देखना कैसे टूटता है। दोनों हाथ ऐसे किया और यहां ओमकार का थोड़ा चिंतन किया, लंबा श्वास लिया, मन में जपा ओम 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 ओम, मैं हाथ खोलूंगा उसी समय ये मजबूत पुल मिलिट्री का धड़ाक धूम गिरेगा, बिल्कुल गिरेगा, क्योंकि बुद्धि शक्ति और प्राण शक्ति एक होती है, संकल्प सच्चा होता है। देखना आप, होठों में जपा, फिर शांत हो गए, फिर हृदय में जप हुआ, फिर हृदय का जप भी छोड़ दिया, एकदम शांत हो गए और संकल्प दोहराया। और दोनों हाथ यूं खोलते हैं, जो हाथ खोलते त्यों नया पुल बना था मिलिट्री का, जिसे मिलिट्री वाले जाते और गाड़ियां जाती है, सब बढ़िया पुल। हुए देखते रह गए सब। तो बुद्धि शक्ति और प्राण शक्ति बढ़े तो आदमी बुरा काम नहीं करेगा। तुम्हारी बुद्धि शक्ति और प्राण शक्ति बढ़ाने के लिए मैं ऐसी ऐसी बातें बताऊंगा कि बस तुमको लगेगा कि हम जरूर, और आसान है, कठिन भी नहीं है। चाहे सर्टिफिकेट तुम्हारे को पहली क्लास का हो, लेकिन प्राण शक्ति और बुद्धि शक्ति बढ़ी तो बड़े बड़े लोग भी तुम्हारे आगे धन्य होने लगेंगे। थोड़ी देर शांत रहने का अभ्यास करें, एक टक आंख की पलकें न गिरे, एक टक भगवान को देखे, आकाश को देखे, इससे एकाग्रता बढ़ेगी, बुद्धि शक्ति बढ़ेगी। इंद्रियों को वश में करे, जब आए तब खा लिया, जब आए तब नहीं, कब खाना कब नहीं खाना, कब बोलना कब नहीं बोलना, ऐसा संयम हो।
दूसरा, अपने में दोष नहीं, दुखदाई जो कर्म है उनसे बचे। चोरी, चुगली, बुरी नजर से कन्या छोरे को देखे, छोरा कन्या को देखे, इससे जीवनी शक्ति नाश होती। सदाचरण करे, ब्रह्मचर्य का पालन करे, आसक्ति न रखे और सत्य बोले और सहन शक्ति बढ़ावे, हाय महान बन जाएगा। और पढ़ते समय अभिमान न करे, क्रोध न करे, लापरवाही न करे, संयम रखे, आलस्य न करे, तो इससे भी विकास होगा बच्चों का। बाद में पढ़ेंगे, बाद में करेंगे, जिस समय जो काम करना है तत्परता से करें। आलस्य से काम को, लापरवाही से काम को बिगाड़े नहीं, तो अच्छे विद्यार्थी बनेंगे।